आज हम बनाएंगे खीर, वो भी रबडी जैसी गाड़ी खीर, आजकल सावन का महीना है, खीर ना बने ऐसा होई नहीं सकता, तो चलिए इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए, ये देखते हैं, अब मैंने 3-4 cup जो है वो चावन ले लिए, इनको अच्छी तरह से धो करके, 30 मिनट भीगो कर रख दिया है, 3-4 यलाइची ले लिए, हरी यलाइची छोटी, और थोड़े से ड्राय फूंट ले लिए हैं मैंने, बदाम और काजू, आप चाहें तो इसमें पिस्ता या गरी सकते हैं, साथ में मैंने 5-6 चमश ले लिए, टीस्पून शूगर के, और थोड़ा सा केसर लिया है, और ये 1.5 किलो दूट जो है, वो मैंने ले लिया है, चलिए बनाते हैं स्खीर को, मैंने कढ़ाई ले लिये, आप इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालोंगी, ताकि इसमें हमारा दूट जो है, वो नीचे ना लगे, आप इसमें मैं डालोंगी, 1.5 किलो जो दूट था, इसमें डालोंगी, आप चाहें तो डारेक्ट ही पैकेट वाला दूट डाल सकते हैं, चलिए अब इसमें उबलने देते, इसमें हमें लगातार हिलाते रहना है, ताकि इसमें क हमारे दूट में उबाल आ चुका है, अब इसमें मैं दो खोटोरी दूट निकाल लूँगे, एक पाउल में, और इसमें मैं केसर मिक्स कर दूँगी, अब इस केसर को मिक्स करके हम थोड़ी देर रख देते, और दूट को हम हिलाते रहेंगे, अब इसमें हम चावल डालते हैं, अब इसमें मैंने चावल डाल दिए, ये जब भी आप चावल डालेंगे, इन चावल का पानी निधार करके फिर इसमें डालें चावल, अब दिखिए इसमें चावल जो है वो पकेंगे थोड़ी देर में दूद में और आप तब तक इसको लगातार हिलाते रहेए यह दिखिए इसे मैं लगातार हिलाते जा रही हूँ और इसके चावल जो है वो पकने लगे हैं और यह चावल जो है थोड़ थोड़े फूल से गए हैं आप इसमें मैं डालूँगे इलाइची जिसे मैंने पीस लिया है और इसके छिलके जो है वो निकाल दिये अब इसे हम लगाता हिलाते रहेंगे और इसमें मलाई नहीं जमने देनी आपने देखिए यह चावल और दूद जो है वो अच्छे तरह मिक्स हो चुके हैं और हमारे इस दूद का कलर भी जो है वो चेंज हो गया है अब हम इसमें डालेंगे चीनी आप अपने हिसाब से भी ढाल सकते हैं जादा या कम जैसे आप पसंद करते हैं अब इसे लगाता हिलाते रहेंगे अब इसमें हम जो वो बचवा हमारा केसरक वाला दूद था वो मैंने इसमें डाल दिये और हम इसे अब 5-7 मिनट फिर से लगाता हिलाते रहेंगे अब इसमें हम डालेंगे ड्राइफूट्स इसे मैंने पहले ही पीस के रख लिया है आप चाहे तो काट भी सकते हैं थोड़े से मैंने ड्राइफूट्स गानिश करने के लिए रख दिये अब देखिए अच्छी तरह से यह जो चावल है वो दूद में मिक्स हो चुके हैं यह पूरी तरह रेडी हो गई है अब हम इसे दूसरे बरतर में शिफ्ट कर लेते हैं और हम गैस बन कर लेते हैं हमारी यह खीर जो है उपन कर रेडी हो गई है आप भी बनाईए खाईए और बताईए यह कैसी बनी है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर और लाइक कीजिए तैंक यू